आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित पशुओं में कौन सा मोहनजोदड़ो की पशुपति मुद्रा पर अंकित नहीं है? भैंसा, वृषभ, व्याघ्र, गेंडा। आपके सामने यहाँ पर मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति की मुद्रा यहाँ पर लगाई गई है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर एक पुरुष जो है इसमें बैठा हुआ है और ये पुरुष की त्रिआयामी आकृति है। इस पुरुष को मार्शल ने पशुपति से माना है। इस पुरुष के चारों ओर जानवर आप देख पा रहे हैं, पशुओं को देख पा रहे हैं। इसके एक तरफ जो है बाघ है, हाथी है, वहीं दूसरी ओर एक भैंसा है और एक गेंडा है। नीचे की तरफ दो हिरणों का जोड़ा है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, पशुपति की मुद्रा में भैंसा भी है, व्याघ्र भी है, गेंडा भी है, वृषभ नहीं है, यानी बैल नहीं है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा पहले का बी वाला। दूसरा प्रश्न है आपका, निष्क्रमण के बाद और समावर्तन से पूर्व कितने संस्कार संपन्न होते हैं? पांच, छह, सात, ग्यारह। देखिए, सामान्यतः हिंदू धर्म में सोलह संस्कार माने गए हैं, जिसमें पहला संस्कार है गर्भाधान, उसके बाद पुंसवन, फिर है आपका सीमंतो उन्नयन, जातकर्म, नामकरण, फिर इसके बाद निष्क्रमण आ जाता है। निष्क्रमण के बाद अन्नप्राशन है, मुंडन है, कर्णवेदन है, विद्यारंभ है, उपनयन है, वेदारंभ है, केशांत है, और फिर आपका आता है संवर्तन या समावर्तन, उसका विवाह है और अंत्येष्टि है। तो निष्क्रमण और समावर्तन या संवर्तन के बीच में टोटल जो है, यानी आप गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, सात संस्कार इनके बीच में पड़ते हैं। तो यहां पर आपका सही आंसर है सेकंड का सी वाला। देखिए, इस तरह के जो प्रश्न हैं वो खास करके यूपीपीसीएस में ही पूछ लिए जाते हैं, क्योंकि ये प्रश्न उसी, उसी को पता होगा जिसे ये सोलह के सोलह संस्कार याद होंगे, वरना कोई और इसे अटेम्प्ट नहीं कर पाएगा। तीसरा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में पश्चिमी जगत को भारत से निर्यात की जाने वाली वस्तुओं की प्रथम विस्तृत सूची प्राप्त होती है? Tolkappiyam, Silappatikaram, Periplus of the Erythraean Sea, Ptolemy की ज्योग्राफी। प्रथम शताब्दी ईस्वी में किसी अज्ञात यूनानी लेखक द्वारा लिखी गई पुस्तक Periplus of the Erythraean Sea, इसमें पश्चिमी जगत को निर्यात की जाने वाली वस्तुओं की प्रथम विस्तृत सूची इसमें प्राप्त होती है। तो यहां पर आपका सही आंसर है तीसरे का सी वाला।
चौथा प्रश्न है आपका, जैन धर्म में संवर का अभिप्राय एक ऐसी अवस्था से है जब पहले से विद्यमान कर्म का क्षय कर दिया जाता है, जब नए कर्म का प्रवाह रोक दिया जाता है, जब कर्म जीव की ओर प्रवाहित होने लगे, जब कर्म जीव को बांध लेता है। देखिए, जैन धर्म में त्रिरत्न बताए गए हैं और त्रिरत्न में पहला जो रत्न है वो सम्यक दर्शन है, ये आप जानते हैं, पहला जो है सम्यक दर्शन है, सेकंड जो है सम्यक ज्ञान है और थर्ड जो है सम्यक चरित्र है। ये त्रिरत्न बताए गए हैं। तो जैन धर्म के अनुसार त्रिरत्नों का अनुसरण करने से कर्मों का जीव की ओर प्रवाह रुक जाता है और इस अवस्था को संवर कहते हैं। इसके बाद पहले से जीव में व्याप्त कर्म समाप्त होने लगते हैं, जिसे निर्जरा कहते हैं। और जब जीव से कर्म का अवशेष बिल्कुल समाप्त हो जाता है तब वह मोक्ष की प्राप्ति कर लेता है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा चौथे का बी, जब नए कर्म का प्रवाह रोक दिया जाता है तो उस अवस्था को संवर कहते हैं। पांचवा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किसने कश्मीर में परिहासपुर नामक नगर बसाया था? जहांगीर, ललितादित्य मुक्तापीड, जैनुल आबदीन, हर्षवर्धन। देखिए, ललितादित्य मुक्तापीड इनका जो शासनकाल है 724 से लेकर 760 ईस्वी के बीच में है और ये कश्मीर में एक कर्कोट वंशीय शासक थे। ये एक शक्तिशाली राजा थे। विजेता होने के साथ साथ यह एक महान निर्माता भी थे। इन्होंने कश्मीर में झेलम नदी के पास परिहासपुर नगर की स्थापना की और इसे अपनी राजधानी बनाया। तो यहां पर आपका सही आंसर है पांचवें का बी वाला, ललितादित्य मुक्तापीड। छठवां प्रश्न है आपका, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करें तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर चुनिए। सूची एक में वंश है, सूची दो में उनके संस्थापक हैं। वाकाटक, वाकाटक का संस्थापक जो है विंध्य शक्ति था। पल्लवों का संस्थापक जो है सिंह विष्णु था। होयसल वंश का संस्थापक नृपकाम द्वितीय था और कदम वंश का संस्थापक मयूर सरमन था। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा छठवें का डी, यानी ए का दूसरा, बी का पहला, सी का चौथा और डी का तीसरा। सातवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किस एक शासक ने अपना एक दूत मंडल चीन भेजा तथा चीनी बौद्ध यात्रियों के लिए नागपट्टनम में एक विहार निर्मित करवाया? महेंद्र वर्मन प्रथम, रुद्रसेन प्रथम, नरसिंह वर्मन द्वितीय, प्रवरसेन द्वितीय। पल्लव शासक नरसिंह वर्मन द्वितीय ने अपना एक दूत मंडल चीन में भेजा और चीनी बौद्ध यात्रियों के लिए नागपट्टनम में एक विहार निर्मित करवाया। तो यहां पर आपका सही आंसर है सातवें का सी वाला।
आठवां प्रश्न है आपका, सम्राट अशोक के निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें चोल, पांड्य, केरलपुत्र आदि दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख प्राप्त होता है? तृतीय मुख्य शिलालेख, द्वितीय मुख्य शिलालेख, नौवां मुख्य शिलालेख, प्रथम स्तंभ शिलालेख। सम्राट अशोक के द्वितीय मुख्य शिलालेख में चोल, पांड्य, केरलपुत्र आदि दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख प्राप्त है। तो यहां पर आपका सही आंसर है आठवें का बी वाला। नौवां प्रश्न है आपका, निम्न युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ राजवंश है, दूसरी तरफ उनके सिक्के की धातुएं हैं। कुषाण स्वर्ण एवं ताम्र, गुप्त स्वर्ण एवं रजत, सातवाहन स्वर्ण, कलचुरी स्वर्ण रजत एवं ताम्र। देखिए यहां पर कुषाणों ने जो है सोने के और ताम्र के सिक्के चलाए हैं, गुप्त ने सोने के और चांदी के सिक्के चलाए हैं। सातवाहन शासकों की बात करें तो सातवाहन शासकों ने स्वर्ण सिक्के नहीं चलवाए, यानी इनके शासनकाल में स्वर्ण सिक्के नहीं चलवाए गए। इन्होंने चांदी, तांबा, कांसा, सीसा, पोटिन इनके सिक्के जारी किए। तो यहां पर आपका सी वाला गलत है। कलचुरी ने स्वर्ण, रजत और ताम्र के चलवाए, लेकिन सातवाहनों ने सोने के सिक्के नहीं चलवाए थे। तो आपका यहां पर सही सुमेलित युग्म जो है वो सी वाला, सी वाला युग्म सही सुमेलित नहीं है। तो यही आपका आंसर है। दसवां प्रश्न है आपका, एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल निकले हैं, सराय नाहर राय से, दमदमा से, महदा से, लंगना से। उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ में स्थित मध्य पाषाणिक पुरास्थल सराय नाहर राय, दमदमा, महदा, ये तीनों जो हैं यूपी के प्रतापगढ़ जिले में पड़ते हैं। तो इनका उत्खनन प्रयागराज विश्वविद्यालय द्वारा किया गया। दमदमा में जो खुदाई हुई तो वहां से कुल मिलाकर इकतालीस मानव समाधान प्राप्त हुए, जिनमें से पांच समाधान जो हैं ये युग्म समाधान हैं और एक समाधान में तीन मानव कंकाल प्राप्त हुए हैं, जबकि अन्य समाधान जो है एकल मानव कंकाल वाले समाधान हैं। तो ये दमदमा है, यहां से एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल निकले हैं। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा दसवें का बी वाला। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।